सर्दियों में घूमने का अपना एक अलग ही मजा है तो बस इस ठंड को यादकार बनाने के लिए हम आपके लिए लेकर आए हैं भारत में दिसंबर में घूमने के लिए सबसे हूपसूरत जगों की चानकारी तो आईए जानते हैं भारत में दिसम्बर में घूमने के लिए इन सबसे बहतरी जगों के बारे में अगर आप सच में बर्फबारी का सबसे बड़े आनन भारत में लेना चाहते हैं तो दिसंबर में कश्मीर में बर्फबारी की शुरुवात का लुद्फ उठा सकते हैं जमु कश्मीर में सोनमर्ग से थोड़ी दूड़ी परिस्थे थजिवास ग्लेश्यर, विशाल और शांदार सुन्दर्ता से भरपूर है धजिवास परवत से घीरा, घास के मैदानों और जमी हुई जीलों से घीरा या काफी खोबसूरत जगह है दावकी शिलॉंग दिसंबर में 12 से 20 डिगडी के तापमान के साथ यह जगह स्वर्ग जैसा महसूस होता है बता दे कि शिलॉंग देश का एक मात्र ऐसा हिल स्टेशन है जहां हर तरप से पहुँचा जा सकता है दावकी में उनम गोट नदी का पानी इतना साफ है उस पर तैरती नाओ ऐसी लगती है जैसे वह हवा में तैर रही हो आप यहां नदी के पास शहर में मीठे और रसीले संत्रे का आनंद भी ले सकते हैं डलहौजी हिमाचल प्रदेश डलहौजी जिसे मीनी स्वेटजर लैंड औफ इंडिया भी कहा जाता है यहां एक हिल स्टेशन है जो इतना शान्त है कि आपका सारा तनाओ यहां जाकर मानो गायब हो जाएगा तो क्यों ना इस सर्दी में शहरी जीवन की हलचल से दूर हिमाचल प्रदेश के टॉप प्रयतर स्थलों में से एक डलहौजी में आराम से बैठे और प्रकृती का आनंद ले